अस्सलाम वालेकुम, welcome to Farheen cookings for you YouTube channel. आज हम अपने किचन में बना रहे हैं ये rohu fish. तो इसे फ्राई करने का तरीका मैं आपको आज दिखाऊंगी। फ़िश को मैंने धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया है। तो इस पर अब हम सारे मसाले लगाएंगे, इसे मैरिनेट कर लेंगे हम सबसे पहले। तो ये सारी फ़िश हम डाल देंगे एक बड़े से बर्तन में और ये सारी फ़िश को हम मैरिनेट कर लेंगे। तो ये मैंने टू टेबल स्पून सिरका यानी कि वाइट विनेगर लिया है। तो ये विनेगर हम इसमें ऐड कर देंगे। आप इसकी जगह पर नींबू का रस भी ले सकते हैं। और इसमें हम ये अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर देंगे। और ये कुछ पाउडर मसाले हैं जो मैंने लिए हैं। तो ये है हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, नमक, गरम मसाला पाउडर, धनिया पाउडर और ज़ीरा पाउडर। तो ये सारे मसाले हम फ़िश में ऐड कर देंगे और ये सारे मसाले हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ देखिए फ़िश पर सारे मसाले अच्छी तरह से लग चुके हैं। इसे हम एक घंटे के लिए रख देंगे साइड में ताकि ये अच्छे से मैरिनेट हो जाए। तो ये एक पैन में मैंने ऑयल गरम कर लिया है, इसमें हम ये फ़िश डालेंगे और फ़िश को हमें दोनों तरफ से लाइट गोल्डन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। ऑयल के छींटे बाहर ना आए इसलिए मैंने इसे कवर कर दिया है। और जैसे ये फ़िश एक साइड से फ्राई हो जाएगी, थोड़ी सी ये क्रिस्प हो जाएगी, तो इसकी हम साइड चेंज कर लेंगे।
और जब दोनों साइड से फ़िश अच्छे से फ्राई हो जाएगी तो इसे हम निकाल लेंगे ऑयल से। तो इसी तरह से हमें सारी fish fry कर लेनी है। तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल पर आप मेरे पहली बार आए हैं तो इसे काइंडली सब्सक्राइब भी कर लें।
तो मिलते हैं किसी और रेसिपी के साथ। फरहीन को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।